मेरे बेटे का फ़ोन आया कि मम्मी शाम के लिए कुछ बढ़िया सा चटपटा और हेल्दी बना देना, तो बस Mushroom रखे हुए थे घर में, तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बच्चों की डिमांड पर अचारी मशरूम टिक्का। हमारे घर में ये सबको बहुत पसंद होता है, हफ्ते में एक बार हम ज़रूर बनाते हैं इसे। तो मैंने यहाँ पर ये चार पैकेट Mushroom ले लिए हैं। इनका एक पैकेट का वेट जो है 200 से 250 ग्राम होता है। और यहाँ पर मैं इन्हें सबसे पहले अच्छे से धो लूँगी। ये Mushroom बिल्कुल साफ़ हैं तो इसमें मुझे बहुत ज़्यादा धोने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कई बार Mushroom बहुत ज़्यादा कालेपन पर होते हैं या उसके ऊपर हल्का हल्का सा कालापन चिपका हुआ होता है, तो उसके लिए आप इसके ऊपर थोड़ा सा आटा छिड़क दें, फिर उसे अच्छे से रगड़ कर धो लें, तब वो अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। लेकिन मैं इनको सिंपल पानी से ही धो रही हूँ। और उसके बाद हम गैस पर एक पतीला रख देंगे। इसमें मैंने काफ़ी सारा पानी डाला है, आधा पतीला भरकर डाला है। इसमें हम नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और साथ ही हल्दी डाल देंगे थोड़ी सी, और एक चम्मच के करीब सिरका डाल रही हूँ, सफ़ेद सिरका, जिससे कि जो कि vinegar होता है। और इसमें हम एक उबाल आने देंगे, इसे ढक देंगे ताकि इसमें जल्दी से एक उबाल आ जाए। और देखिए जैसे ही इसमें एक उबाल आ गया है तो हम इसमें यहाँ पर ये Mushroom डाल देंगे और अब इसे ढक देंगे और तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए इसे उबलने देंगे, या जब तक जो Mushroom है हल्के से सॉफ्ट ना हो जाए। टाइम देखकर आप इसे छः मिनट उबाल लीजिए, काफ़ी है मीडियम फ्लेम पर। और जब तक ये Mushroom उबलेंगे तो हम इसे पीछे वाले गैस पर रख देंगे और आगे वाले गैस पर मैंने यहाँ पर एक पैन रख दिया है और इसमें हम दो चम्मच बेसन डाल देंगे और बेसन को हम लो फ्लेम पर भून लेंगे, क्योंकि हम इसे टिक्के में यूज़ करेंगे तो इसलिए थोड़ा सा भून लेंगे तो इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आएगा। और जब ये बेसन अच्छे से भुन गया है तो हम इसे इस कटोरी में निकाल लेंगे। और यहाँ देखिए Mushroom भी यहाँ पर अच्छे से उबल गए हैं, तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब इस Mushroom को हम यहाँ पर छन्नी पर निकाल लेंगे और जो छन्नी है उसको हम हल्का सा टिल्ट यानी कि थोड़ा टेढ़ा करके रखेंगे ताकि इसमें जितना भी एक्सेस पानी होगा वो निकल जाएगा। और अब हम Mushroom के लिए मैरिनेशन तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी दही को छन्नी के ऊपर रख दिया था ताकि इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाता है। और अब इस गाढ़े दही को हम यहाँ पर इस मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे और इसके साथ ही इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप यहाँ पर लहसुन को स्किप भी कर सकते हैं, यानी कि ये मशरूम टिक्का को आप बिना लहसुन के बना सकते हैं, तब भी इसका टेस्ट शानदार आता है। और अब इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी। इसे हम हाथ से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से निकल कर आएगा। अब इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक आप ध्यान से डालें क्योंकि हमें आगे भी Chaat masala डालना है और Mushroom को बॉईल करते समय भी हमने इसमें नमक डाला था। अब इसमें थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और साथ ही इसमें एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल या फिर कोई सा भी ऑयल इसमें डाल दीजिए।
एक छोटी चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल देंगे और साथ ही एक से दो चम्मच कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये एक चम्मच मिक्स अचार का मसाला है। आपके घर में जो भी अचार हो आप इसमें वो डाल सकते हैं और अचार के मसाले से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अब ये दो चम्मच भुना हुआ बेसन डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको इसे तब तक अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि जो दही है ये सारे मसाले अच्छे से इसमें मिक्स ना हो जाएं या फिर ये जो दही बिल्कुल क्रीमी ना हो जाए। लेकिन इसमें अभी प्रॉपर कलर नहीं आया है बिल्कुल मार्केट जैसा, तो अगर आप इसमें कलर देना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा इस तरीके से बस एक पिंच रेड फूड कलर डाल सकते हैं। इसे डालना ऑप्शनल है पर इससे कलर अच्छा आता है, इसलिए मैंने इसमें ज़रा सा डाला है बिल्कुल। और यहाँ पर देखिए ये Mushroom भी जब पूरी तरह से ठंडा हो गए हैं तो अब हम इसे थोड़े से Mushroom इस तरीके से लेंगे और इसको अच्छे से निचोड़ कर इसे हम मैरिनेशन में डालते जाएंगे इस तरीके से। ये देखिए पानी आपको Mushroom में से निकाल देना है क्योंकि अगर इसमें पानी होगा तो जो हम मैरिनेशन की जो कोटिंग होगी ना वो Mushroom के ऊपर चढ़ती नहीं है, यानी अच्छे से कोट नहीं होगी, तो इसलिए आप Mushroom में से एक्सेस पानी निकाल दें। और अब हम इसे अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे और इसे तकरीबन 10 से 15 मिनट या फिर आधे घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए ताकि मैरिनेशन के सारे फ्लेवर्स जो हैं वो Mushroom में अच्छे से चले जाएंगे। और अब हम इसे ढक करके 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था क्योंकि बेटा आ जाता है रात को, तो जल्दी से मुझे बनाना था। बस मैंने इसे 15 मिनट के लिए ही छोड़ा था। और अब मैंने यहाँ पर ये स्क्वेयर्स ले ली हैं, ये स्टील की हैं, मेरे पास पहले से ही थी। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे डायरेक्ट जो वायर रैक होता है उसके ऊपर भी Mushroom को सेक सकते हैं या फिर नॉन स्टिक पैन में भी Mushroom को सेक सकते हैं। पर इस तरीके से करने से जो इसमें हल्का सा स्मोकी फ्लेवर आ जाता है वो बहुत बढ़िया लगता है। और अब ये मेरे पास जो स्क्वायर है इसमें हम एक एक करके ये Mushroom लगा देंगे इस तरीके से। ये देखिए ये फटाफट लग जाती हैं और बहुत Tasty, एकदम मार्केट से भी अच्छा Mushroom टिक्का आप घर पर बना सकते हैं। इसका टेस्ट बेहद शानदार आता है। ये देखिए इस तरीके से मैंने ये पूरी इस पर स्क्वायर पर लगा दिया है और ये देखिए ये सारा Mushroom मैंने इस पर लगा दिया है। और जो बची हुई जो मैरिनेशन थी वो हम हाथ से इस तरीके से Mushroom के ऊपर लगा देंगे, क्योंकि हमने इसमें बेसन डाला है ना तो ये अच्छे से कोट कर लेगा Mushroom को। जब आप इसे सेकेंगे तो उतरेगा नहीं, तो इसलिए आप इसमें बेसन को भूनकर ज़रूर डालें। और ये देखिए जब हमने सारी स्क्वायर्स पर ये लगा दिया है तो बस अब हम इसे सेक लेंगे। अब मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसमें हम एक एक इस तरीके से स्क्वायर को आगे पीछे करते जाएंगे ताकि सब तरफ इसमें अच्छे से चार्ट मार्क्स आ जाएं, अच्छे से इसमें रोस्टिंग का फ्लेवर आ जाए, स्मोकी सा फ्लेवर आ जाए। ये जो अचारी मशरूम टिक्का है इतना ज़्यादा Tasty बनता है कि बहुत ही ज़्यादा, मतलब अगर आपने इसे एक बार बना लिया तो बाज़ार से तो आप कभी भी नहीं खरीदेंगे, क्योंकि घर में ये सस्ता भी बहुत पड़ता है और Mushroom है, हेल्दी भी है और साथ ही इसमें ज़्यादा ऑयल या घी का भी यूज़ नहीं होता है, तो आप इसे निश्चिंत होकर खा सकते हैं।
और ये देखिए कितना बढ़िया इसमें फ्लेवर आ चुका है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से आप इसे घुमाते जाएंगे तो Mushroom सब तरफ से अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। और कभी-कभी अगर Mushroom घूमता जा रहा है साथ-साथ, जैसे आप ये घुमा रहे हो, तो आप क्या करें कि इस तरीके से चाकू से Mushroom को थोड़ा सा एक जगह रख लें, यानी स्टेबल कर लें, ताकि वो नीचे से अच्छे से सिक जाएगा। और ये देखिए हमारा अचारी मशरूम टिक्का यहाँ पे अच्छे से रोस्ट हो चुका है पूरा। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पर वही बाउल ले लिया है जिसमें हमने मैरिनेशन को तैयार किया था। थोड़ा सा मैरिनेशन इसमें बचा हुआ है तो इसी को हम इसमें यूज़ कर लेंगे। और अब इस रोस्ट किए हुए Mushroom को हम इस तरीके से स्क्वायर में से निकाल लेंगे। ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और यहाँ पर हमने सभी Mushroom को इस बोल में निकाल लिया है। और अब इसमें दो चम्मच ये Butter डाल देंगे। ये Butter को मैंने मेल्ट कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर नहीं कर रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ, और साथ ही इसमें डाल देंगे Chaat masala ऊपर से। इन सबको मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें डाल देंगे आधा नींबू का रस, या फिर जितना आप डालना चाहें, खट्टा चटपटा कितना चाहते हैं उतना कर सकते हैं। मैंने इसमें आधा नींबू का रस डाला है। और अब इसे कर लेंगे बढ़िया से मिक्स। सर्व करने का टाइम है तो हम यहाँ पर लच्छा प्याज ले लेंगे, इसके साथ हम नींबू सर्व करेंगे और साथ ही ये दही वाली धनिया पुदीना की चटनी डालेंगे और साथ ही सर्व करेंगे ये Mushroom टिक्का। बहुत ही लाजवाब, बहुत शानदार है। और जैसे मार्केट में इसे टूथपिक के साथ सर्व किया जाता है तो इसी तरीके से मैं इसमें टूथपिक रख रही हूँ और मैं तो कर रही हूँ इसको टेस्ट सबसे पहले। वाओ, मतलब बहुत बहुत लाजवाब है, बहुत ही ज़्यादा शानदार इसका टेस्ट है। तो फ्रेंड्स, मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ अपनी फैमिली के साथ। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.